National quantum mission, इस मिशन की घोषणा केंद्र सरकार के कैबिनेट के द्वारा उन्नीस अप्रैल दो हज़ार तेईस को की गई। इस मिशन की कुल लागत का अनुमान छह हज़ार तीन करोड़ रुपए रखा गया है। यह मिशन दो हज़ार तेईस चौबीस से लेकर के दो हज़ार तीस इकतीस तक के लिए मंजूर किया गया है। National Quantum Mission के द्वारा वैज्ञानिक और औद्योगिक शोध एवं विकास कार्यों में मदद मिलेगी। वर्तमान में अगर बात करते हैं तो यह तकनीक अमेरिका, ऑस्ट्रिया, फिनलैंड, फ्रांस और कनाडा तथा चीन के पास है। साथ ही साथ भारत अब सातवां ऐसा देश होगा जिसके पास यह तकनीक होगी। National Quantum Mission में अगर हम और डिटेल में जाते हैं तो क्वांटम टेक्नोलॉजी पर यह आधारित है। क्वांटम टेक्नोलॉजी क्या होती है अगर उसकी बात करेंगे तो विज्ञान की मैकेनिक्स के सिद्धांत पर यह कार्य करती है। मैकेनिक्स जिसमें हम द्रव्य और पदार्थ की जानकारी लेते हैं, अध्ययन करते हैं, उसके सूक्ष्म रूपों को हम क्वांटम टेक्नोलॉजी में पढ़ते हैं। क्वांटम टेक्नोलॉजी का खोज लगभग आज से सौ साल पहले की गई थी। साथ ही साथ जो National Quantum Mission है जो भारत में मंजूर किया गया है, इससे भारत को क्या क्या फ़ायदा मिलेगा उस पर एक नज़र डालेंगे तो इसमें कंप्यूटिंग क्षमता में बढ़ोतरी होगी। क्वांटम कंप्यूटर्स की इसमें निर्माण किए जाएंगे। क्वांटम कंप्यूटर्स से कंप्यूटिंग क्षमता जो है वो भारत के लिए और ज़्यादा बढ़ेगी। जटिल समस्याओं को आसानी से हल किया जा सकेगा, कंप्यूटिंग क्षमता चूँकि बढ़ जाएगी। साथ ही साथ हाई सिक्योरिटी, डेटा की जो सिक्योरिटी है उसमें और ज़्यादा लेयर्स बढ़ेंगी। अनहैकेबल सिस्टम डेवलप करने में मदद मिलेगी। साथ ही साथ ए आई जो कि इस समय सबसे करंट टॉपिक है, ए आई की टेक्नोलॉजी को भी नई गति मिलेगी। चिकित्सा, पर्यावरण, भूविज्ञान के शोधों में भी National Quantum Mission से मदद मिलेगी। सो दोस्तों, आज हमने जाना National Quantum Mission. Thanks for watching, have a good time.